वाइस टुड़ा डीवी नेटवर्क के साथ मैं सियेद उस्मान दली, कॉंग्रेस के बेबाद लीडर उस्मान मुहम्मत खाने मीडिया से पुस्तों को करते हैं वेचन चुक्ते हैं समारात उठाए जिसका बराहरास तालुख टियर्स पाड़ी के वजीर आला से हैं आये निलेशन से खबल ऐसे सावालाद किसकादर माने खेस हो सकते हैं आपको अंदजा लगा सकते हैं और मौजिदा हुक्मना जमात के वजीर आला केशियर साहब क्या होवारी इस सावालाद के तसलिफ बख जवाब अवाम को दे सकते हैं या नहीं आये बात करते हैं कांगर्स के अजीम सबूत उस्मान मुहम्मत खान से मैं अस्मान मुहम्मत खान नायब सदर अजीम तर हैदरबाद कांगर्स कमिटी है मैं आज तेलंगाना के चीफ मिनिस्टर साहब के चंदरशिकर राव साहब से चंद सवालात करूँगा और उमीद करता हूँ कि वो इसका जवाब जरूर देंगे केसियार साहब सबसे पहले आप मेरा एक सवाल है कि आप फेडरल फ्रंट बनाये थे जो बनी ने और आपका एक एलाइन से क्या आप सोला एंपी से प्राइम मिनिस्टर बना सकते हैं और आप पूरे तलंगाना स्टेट में सत्रा एंपी खड़ाए हैं और सोला की जीत बताते हैं तो जो आपका सत्रावा एंपी है है हैदरबाद का क्या वो डमी है दूसरी चीज केसियार साथ आप बीजेपी की बीटीम है या नहीं ये आप बताईए हैं नोट बंदी में आप खामोश रहें प्रेसिडेंट एलेक्शन हुआ तो रामनाग गोईन जी को आपने अपना वोट दिया विंकया नाडूई जी जो नायब सदर बने उनको आपने अपना वोट दिया जी एस टी में आप खामोश रहें जहां सारे हिंदोस्तान के पार्टी एतजाद करें वहाँ पे आप खामोश रहें ट्रिपल तलाख के मौखुफ पे भी आप अपनी चुपी जाहिर करें एंपी के साथ 12% रिजर्विशन ला सके नहीं ला सके तो आप प्राइम मिनिस्टर कैसा बनाएंगे जर आप ये वाज़े कर दीजिए पबलिक को ताके हम मुतमईन हो जाए कि आप किस पॉलिसी से मेरे को जहां तक मालूम है 272 एंपी होना चाहिए अगर प्राइम मिनिस्टर बनाना है तो आपके पास 16 एंपी है 16 एंपी में आप बाजुक जीरो कैसा लगाते हों मेरे को नहीं मालूम है आपका मैजिक फिगर तो आप एक बार पबलिक को इस से वाखिफ करा दीजे दूसरी चीज़ केसेयर साब अब मैं स्टेट में आता हूँ स्टेट की बात करूँगा आप वगवोट को जुडिशल पावर देते बोले थे और पहले चार महीने में देते बोले थे आप वखबुट को जुडिशल पावर अभी तक नहीं दिये क्योंकि वो तो सिर्फ स्टेट के हाथ में रता है सिंटर के हाथ में नहीं रता है कब देंगे केसियार साब आप वखबुट को जुडिशल पावर जब पुरे जमीन, पुरी जायदाद, वखबुट की तबाव और ताराज हो गया बात केसियार साथ, आप मुसल्मानों के हमदर्द है बोलते है हैदरबाद और तलंगाना में आप खुद वाकिफ है कि हैदरबाद में कितने गैराबाद मस्जिद है किसी पे कोई केस नहीं है, कुछ नहीं है तो उस मस्जिदों को आबाद करने के लिए आप कोई ओर्डर क्यों नहीं पास करते है आप और आपके अलाइंस अगर बैट के एक टेबल पे एक ओर्डर पास कर दिये तो सिर्फ और सिर्फ 24 घंटे के अंदर हैदराबाद के तमाम गैराबाद मस्जिद आबाद हो जाएंगे और आप वखबुट के लिए जुडिशल पावर अगर आप बैटे बैटे दे दिये तो आप अपने टेबल से अपने सेक्रेटेट से दे सकते है KCR साब आप मोदी के अलाइंस अगर नहीं है तो फिर आप कैसा हुकुमत बनाते वो बताईए मेरे को हुकुमत तो सिर्फ दो ही जेने बना सकते हैं कॉंग्रेस और एक बीजेपी क्योंकि दोनों भी मैजिक फिगर ला सकते हैं आप मैजिक फिगर कैसा लाएंगे आपकी फेडरल फ्रेंट बनी नहीं तो लिहाजा आप डबल बेडरूम स्कीम्स डबल बेडरूम देते बोले आप डबल बेडरूम में भी आप सेक्सस नहीं हुए आप golden telangana बनाते बोले आप golden telangana में भी success नहीं हुए KCR साथ आप हैदरबाद को अपनी hoarding पे अपने official letters पे भागया नगर लिख रहे हैं तो आप ये बोलिए कि आप मुसल्मानों के हमदर्द कहां से हुए और आप मुसल्मानों के साथ क्या हमदर्दी करें सिवाए जुमलों के आप हमको वो समझाइए लहाजा आप अपनी दोहरी policy बन करिए आपको खुद को मालूम है आपने अपने खुद जुमलों से कहा था कि तिलंगाना देने वाली जो मैडम है उनका नाम सोनिया मैडम है और तिलंगाना देने वाली जो जमात है वो कॉंग्रेस जमात है तो मैं आप से उम्मीद करता हूँ कि आप पबलिक को इस जवालों के जवाब दीजे और 12% reservation कब मिलता वो बोलिए वोगबोट का judicial power कब देंगे आप वो बताईए इन चीजों पर आपको लोग ओड देंगे अब आपकी बातों में हम आने वाले नहीं है अब आप सब जान चुकी है क्योंकि आप बीजेपी की बी टीम है आप सिर्फ ओड डिवाइट करेंगे सोला सीट से आप पिएम नहीं बन सकते ना बना सकते तो मैं आप से उम्मीद करता हूँ कि आप पबलिक को इन सवालात के और मुझको इन सवालात के जवाब देंगे थैंक यू जे कॉंग्रेस आप देखते रहें ये वाइस्टूडे टीवी नेटवर्क ताके आप रहें हर खबर से बाखबर जब तक के लिए दीजिए सबाफरिंट को इजाज़त अल्ला आफिस जहें